हलो नमस्ति दोस्तों मैं उस रोज मेरे किचन में आपका बहुत स्वागत है तो friends हम घर में ही आपको फेसियल किस तरीके से कर सकते हैं वो बताएंगे और friends हमारी स्किन के लिए हम सब बहुत सारी चीजे ट्राइ करते हैं कि हमारी स्किन पे एक भी दाग नहीं दिखे और हमारी स्किन एकदम गोरी रहे और बहुत सुन्दर दिखे तो फ्रेंट्स अगर चैनल पे नए हैं तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें और सुन्दर दिखने के लिए हम बहुत सारी चीजों का भी इस्तमाल करते हैं बहुत सारी चीजे हम लगाते हैं बहुत सारी क्रीम भी लगाते हैं फैसियल करवाने के लिए भी जाते हैं बट वो ग्लो नहीं मिल पाता है जो हमें चाहिए इकदम इसकीन बिल्कुल वाइट गोरी इकदम बहुत सुन्दर इसकीन हमारी नहीं दिख पाती है तो फ्रेंट्स आज आपके लिए बहुत यची रेमेडी लेके आएं जो किचन की चीजों से बनने वाली है और रसोही में हमारे घर के अंदर वो मिल जाती है तो यहाँ पर हम करते हैं फेरे लवली की बात यह हम बहुत सारी सालों से लगाते हैं बट इसका सही तरीका हमें नहीं मालूम है कि हमें सही किस तरीके से इसका यूज करना चाहिए क्योंकि हम इसको लेते हैं और हातों पे लगाते हैं और डाइरेक्टली हमें इसकीन पे लगा लेते हैं चेरे की उपर तो फेरे लबली किस तरीके से सही तरीके से किस तरीके से लगाई जाती है और इस से हमें कितना ज़्यादा फाइद हमारी स्किन को मिलता है कितनी ज़्यादा स्किन हमारी क्लीन हो जाती है साप हो जाती है और नेचरल तरीके से गोरा आपको चो skin गोरी है वो skin natural तरीकी से गोरी दिखेगी अगर थोड़ी सावली भी आपकी skin है दाग दबे हैं तो वो natural तरीकी से गोरी दिखेगी तो मैंने fairy lovely को मिला लिया है और इसमें डालेंगे हम कच्चा दूद तो दूद आपको दिख रहा होगा कि मैं चेरे पे लगाने के लिए ही इतना सा इफेष्ट बना रही हूँ आप अगर जादा लगाना चाते हैं तो थोड़ा सा पेष्ट को बढ़ा सकते हैं बटे चेरे के लिए काफी है तो फ्रेंट्स यहाँ पे देख सकते हैं मैंने दोनु चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है दूद को और फेरे लवली को तो फ्रेंट्स यहाँ पे देख सकते हैं अच्छी तरीके से मैंने मिलाया है तो ये दोनों चीज़े अच्छे से मिक्स हो चुकी है पांच मिनिट के लिए इसको थोड़ा रख देते हैं तो मैंने रख दिया था और इस थोड़ा सा नीबू का रस डालेंगी नीबू के रस से फ्रेंड्स हमारी जो भी सकिन की गंदगी होती है वो एक्दम साप हो जाती है और हमारी सकिन नेचुरल तरीके से कलो करना स्टार्ट हो जाती है तो अब जो मैंने नीवू का रस इसमें डाला था उन्ची जो को भी सबी कोच्छे से मिला लेते हैं आपको भी पता है कि नीवू का रस इसकीन के लिए डायरेक्टली नहीं लगाना चाहिए सकीन के उपर किसी ना किसी चीज में मिक्स करके लगाना चाहिए तो यहां पर मैंने इसमें जो mix किया है दूद भी हमारी skin को गोरा बनाता है हमारी skin की जो भी काला पन होता है उसको खतम करता है और आपको जब भी दूद लेना है तो बिल्कुल ताजा fresh दूद लेना है तो friends यहां पर देख सकते हैं मैं अच्छी तरीके से इसको मिला रही हूँ तो बहुत यह अच्छी तरीके से मैं मिला चुकी हूँ अच्छे से जैसे cream बनती है ने एक दम sopt उस तरीके की बन चुकी है तो friends इस तरीके से हम इसको हाथ पे लगाएंगे तो इसी टाइब से हाथ पे लगा लेते हैं और इस तरीके से में जो हाथ पे लगा कि आपको दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से आपको चेरे पे अपलाई करना है चेरे पे लगाना है और फिर इसका रिजल्ट आपको देखना को मिल जाएगा अगर आप कहीं शादी पार्टी में जा रहे हैं तो मेरे खेने से ये चीज़ एक पड़ जरूर लगा के जाएं आपकी स्किन दूर से ही चमकना स्टार्ट हो जाएगी ऐसे लगेगा जैसे आपकी स्किन नेचुरल तरीके से इतनी गोरी हो क्योंकि हम कोई भी फाउंडेशन लगाते हैं न तो अलग से ही दिखता है बटि मैं जो तरीका बता रही है वो ऐसा तरीका है इसका लगाने का आपकी स्किन एकदम साप हो जाएगी बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने कुछ फैरे लब लिया कुछ भी क्रीम लगा रखी है नेचुरल तरीके से आपकी स्किन सुन्दर दिखेगी गोरी दिखेगी और कोई भी दाग दब नहीं दिखेंगी स्किन के उपर तो फ्रेंट्स कलर में डिफरेंट देख सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं यह आगे का भागर यह पीछे का इस्सा है दोनों हातों में ही डिफ्रेंट देख सकते हैं तो इसको दस मिनिट के लिए हम अच्छे से मसाज भी देना है इसकीन को और फिर दस मिनिट के लिए रखेंगे तो पांच मिनिट का वक्त हो चुका है देख सकते हैं तो friends यहाँ पर मैंने हाथ को अच्छे से बोस कर लिया है और result आपके सामने है देख सकते है तो friends इसमें और मेरी पीछे वाला जो हाथ उसमें रात दिन का अंतर देख रहा है देख सकते हैं इसकीन ऐसे लग रही है जैसे मैंने कुछ भी नहीं लगा रखा है तो फ्रेंट्स में गारंटी करते हूं एक बार में लगाने से आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा दोनों हातों में डिफरेंट आपको दिख रहा होगा बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा देखने के लिए और कोई भी स्कीन के ओपर शाइड इफे करके जरूर बताएं